हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, अभी अभी लेटेस्ट दो वीडियोस आप लोगों ने ज़रूर देखे होंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, दोनों वीडियो को ज़रूर कवर कर लेना। सारे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पर या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे जब भी हम लोग Stock Market की बात करते हैं, एक कंपनी की चर्चा तो होती ही है एंड वो है MRF लिमिटेड, टायर बनाने वाली कंपनी, बहुत ही मजबूत स्टॉक। एंड प्राइस के हिसाब से भी अगर हम लोग बात करें तो भारत के अगर मैं बात करूँ लिस्टिंग के हिसाब से, राइट, नंबर वन कंपनी। प्राइसिंग के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ एट्टी टू थाउजेंड पे अभी फ़िलहाल ये देखने को यहाँ पे मिल रहा है, शायद से एक लाख भी यहाँ पे जा सकता है। पर दोस्तों, मैं आप लोगों को अभी एक ऐसा स्टॉक बताना चाहूँगा जो कि MRF से भी बड़ी कंपनी है। यस, MRF से भी बड़ी कंपनी है एंड बाजार में यहाँ पे अवेलेबल है। पर जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि कंपनीज के पैरामीटर्स हमेशा आप लोगों ने फर्स्ट देखने चाहिए। कंपनी के जो पिलर्स होते हैं, कोई भी कंपनी का नाम किससे बनता है, उस कंपनी की बैलेंस शीट, ये एक उसका बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्ग पिलर होता है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न, मैनेजमेंट यहाँ पे कैसे परफॉर्मेंस देना है, शेयर होल्डिंग पैटर्न से थोड़ा सा बहुत अंदाज़ा आ जाता है। देन कंपनी के रिसेंटली क्वार्टरली रिजल्ट कैसे चल रहे हैं, कंपनी के पिछले कई पाँच साल के परफॉर्मेंस कैसे चल रहे हैं, कंपनी का चार्ट पैटर्न कैसा चल रहा है, रिजर्व्स, बैलेंस शीट में ये सारी चीज़ें आ जाती है। सो ये पैरामीटर देखने के बाद एक पिलर अगर हम लोग देखते हैं, इतने मजबूत पिलर रहेंगे तो ऑटोमेटिकली हम लोग कह सकते हैं जो एक कंपनी जो बनती है वो बहुत ही सॉलिड बन जाती है। सो ऐसे ही MRF से भी अगर मैं बात करूं तो बहुत बड़ी कंपनी जो कि अभी हम लोग को यहाँ पे देखनी है। एंड जैसे मैंने कहा कि पिलर्स के साथ ही हम लोग शुरुआत यहाँ पे करेंगे, क्योंकि आपको पता है मैं हमेशा इसी स्टाइल को प्रेफर करता हूँ, राइट। वरना नाम देखते रहोगे तो ऐसे तो बहुत सारे STOCKS है, आज आप देख सकते हो टॉप लेवल पे यहाँ पे आ चुके हैं, आप लोग कभी डिसीजन नहीं ले पाओगे। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में तीन इंपॉर्टेंट फिगर्स को देखेंगे, reserves, cash and loan. Reserves की बात करें चार हज़ार छः सौ करोड़ की रिजर्व्स, देन बढ़कर हो गए लगभग पाँच हज़ार एंड अभी लगभग हो गए अप्रॉक्सीमेटली छः हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है। जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ उसी की बैलेंस शीट की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं छः हज़ार करोड़ के रिजर्व्स। कर्जे की बात कर ले, पहले कंपनी के ऊपर था लगभग दो सौ करोड़ का कर्जा, फिर कम होके हो गया ढाई सौ करोड़, फिर सवा दो करोड़, ढाई सौ करोड़ नहीं बोलना चाहिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो सौ करोड़ के बाद ढाई करोड़, ढाई करोड़ के बाद सवा दो करोड़, सवा दो करोड़ के बाद अगर आप देखोगे लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास एंड अभी लगभग सवा करोड़, मतलब लगातार कंपनी का कर्जा कम हो रहा है। जिस तरीके से कंपनी का कर्जा कम हो रहा है, आने वाले नेक्स्ट एक या दो साल के बाद कंपनी ऑफिशियली खुद को डेट फ्री लॉन्ग टर्म के हिसाब से घोषित यहाँ पे कर सकती है। अभी एक करोड़ का कर्जा मतलब इस कंपनी के लिए कुछ भी नहीं, बट अभी भी देखने को मिल रहा है तो इसलिए पूरा डेट फ्री बोल नहीं सकते। देन शॉर्ट टर्म में तो एक कर्जे वाली बातें तो चलती ही रहती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे कैश के ऊपर, कैश अभी हम लोग चेक कर लेंगे यहाँ पे।
तो आप देख सकते हैं 55 करोड़, 45 करोड़ एंड 57 करोड़ का कैश नज़र यहाँ पे आ रहा है। तो कंपनी की बैलेंस शीट बहुत ही कमाल की है, खास करके लगातार कम होने वाला कर्जा ये बताता है कि मैनेजमेंट कंपनी को डेट फ्री करने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश यहाँ पे लगा रहे हैं। सो, इसके बाद अभी हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे, कंपनी की बैलेंस शीट तो देख ली, अभी आ जाते हैं कंपनी के रिसेंटली नंबर्स की ओर। अभी आप लोग देख सकते हैं ये ईयरली नंबर्स है 2017, 18, 19, 20, 21, लगातार कंपनी का परफॉर्मेंस आप लोगों को ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पूरे साल की मैं बात कर रहा हूँ, ये क्या हो गई बात रेवेन्यू की। अभी साल भर साल के प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें, चलो मैं क्लिक कर लेता हूँ प्रॉफिट, तो आप देख सकते हो 700 करोड़, 735, 773, then 950 and right now लगभग 1100 या फिर 1200 के बीच में। सो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस ये कंपनी यहाँ पे देती चली जा रही है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये तो बात हम लोगों ने देख ली ईयर ऑन ईयर बेसिस 17, 18, 19, 20, 21। चलो अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कंपनी का क्वार्टरली वाइज परफॉर्मेंस कैसे। तो चलिए मैंने क्वार्टरली सिलेक्ट कर लिया एंड रेवेन्यू देखेंगे एंड बाद में प्रॉफिट। तो यहाँ पे अभी हम लोग आ चुके हैं रेवेन्यू की ओर। तो आप देख सकते हैं ये वाला तो एक्सेप्शनल ईयर है 20 जून वाला, तो यहाँ पे नीचे है। उसके बाद कंपनी ने कमबैक किया, फिर नॉर्मल रहा एंड अभी यहाँ पे अगर हम लोग बात करें क्वार्टर फोर में रेवेन्यू में कंपनी ने कमबैक कर लिया है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें, पिछले पाँच क्वार्टर है, ये देखिए 1 2 3 4 5 क्वार्टर की बात करें, ये वाला डाउन था, फिर कमबैक हुआ, फिर एक flat and right now company top level पे परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रही है। सो ज़रूर कोविड के चलते दिक्कतें हुई है, बट कंपनी ने कमबैक किया है, जो कि एक सबसे मेन साइन होता है अच्छे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर में। So year on year basis भी बात करें, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बात करें, कंपनी का रेवेन्यू प्रॉफिट दोनों ही ग्रो होते हुए देखने को मिल रहे हैं। Then दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की ओर, जहाँ पे आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास 58.3 शेयर्स हैं एंड कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं है। I hope आप लोगों का फोकस वीडियो में ही है। Then अगर हम लोग बात करें यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो यहाँ पे हम लोग को लगभग 14% के आसपास फॉरेन इन्वेस्टर लेटेस्ट डेटा के हिसाब से देखने को मिल रहा है। Then DIS की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे लगभग आप देख सकते हो डीआईएस का एक सेकंड में डेटा रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है, ये वाला है डीआईएस का डेटा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग 14.5% के आसपास डीआईएस भी यहाँ पे होल्ड कर रहे हैं। पब्लिक की अगर मैं बात करूँ तो लगभग 12.5% के आसपास पब्लिक भी होल्डिंग आप लोगों को देखने को मिल रही है। मतलब डिसेंट शेयर होल्डिंग है, खास करके प्रमोटर की होल्डिंग आप देख सकते हो लगभग 60% के आसपास है एंड कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। जब कंपनी के प्रमोटर ही ज़्यादा होल्डिंग रखते हैं तो एक एडवांटेज वाली बात है, ऐसा हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें इसी कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ रहता है कंपाउंडेड, वो भी आप लोग देख सकते हो, 3 साल का 9%, 5 साल का 12%, 10 साल का 12%। Then compounded profit growth की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं 16% 3 साल के लिए, 5 साल का 21, 10 साल का भी सेम 21-20% के ही आसपास है। Then अगर हम लोग स्टॉक के सीएजीआर की यहाँ पे बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं, 1 साल में 90 है, 3 साल में 28, then 48, 10 साल की 40% and return on equity ROE की अगर हम लोग बात करें तो लास्ट ईयर 20 था, 3 साल की 19, 5 साल के 19% एंड 10 साल भी 20%। सो बहुत ही डिसेंट परफॉर्मेंस हम लोगों को इस कंपनी की ओर से यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं उसी कंपनी की ओर। लगभग 2300 रुपये का ये स्टॉक अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है। ये कोई मैं फर्स्ट टाइम वीडियो नहीं बना रहा हूँ, लगभग इसके पहले 5 से 7 बार वीडियो इस कंपनी के बारे में हो चुके हैं। आप लोगों ने देखा होगा मैं जो अच्छे स्टॉक्स है उसी के बारे में ज़्यादा बात करने की कोशिश यहाँ पे करता हूँ। एंड इन द केस कोई खराब स्टॉक रहेगा तो हम लोग उसको एजुकेशनल पर्पज से ही कवर कर लेते हैं। सो 5 दिन के चार्ट पैटर्न भी आप मतलब देख सकते हो, 5 दिन का रिटर्न है लगभग सवा तीन परसेंट। एक महीने की बात करें तो यहाँ पे भी ठीक है, लगभग पौने चार परसेंट। छः महीने की बात करें तो आप देख सकते हैं forty six to forty seven percent की रिटर्न। फर्स्ट जनवरी से अगर हम लोग बात करें तो नियर बाय 45% की रिटर्न। एक साल की बात करें तो लगभग 90% के रिटर्न, मतलब कन-, जितना लंबा खेल रहे हो उतना ज़्यादा रिटर्न है। 5 साल की बात कर लेते हैं तो 582% के रिटर्न्स एंड मैक्सिमम अगर चार्ट पैटर्न की बात करें तो लगभग 2000% के रिटर्न आप देख सकते हो। एक बहुत ही अच्छा खासा चार्ट पैटर्न हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो कंपनी क्या स्मॉल कैप है? तो नहीं, ये भी कंपनी हम लोग को यहाँ पे लार्ज कैप कंपनी की ओर से यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो ये कौन सी कंपनी है? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आना चाहूँगा, अभी आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये कंपनी कौन से बिजनेस में इन्वॉल्व है। तो आप लोग देख सकते हैं ये भी कंपनी टायर इंडस्ट्री में ही काम करती है। सेक्टर आप देख सकते हैं, इंडस्ट्री देख सकते हो, टायर बनाने का ही इसका काम है। एंड अगर आप इसके कॉम्पिटिटर को चेक करोगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुल मिला के टायर बनाने वाली 8 कंपनियां देखने को मिल रही है। सबसे छोटी है Birla tyre, then TVS, Shri Chakra की बात करें, then Goodyear, then JK tyre, then CEAT. Then अगर हम लोग बात करें दोस्तों सेकंड नंबर पे है आप देख सकते हो MRF। Yes, MRF भले ही हम लोगों को 82,000 का ये स्टॉक देखने को मिल रहा है, बट टायर बनाने वाली ये सेकंड नंबर की कंपनी है जिसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो कितना है, 34,000 करोड़। मार्केट कैप के हिसाब से कंपनी का साइज हम लोग यहाँ पे डिसाइड करते हैं एंड उसी के मुताबिक अगर हम लोग नंबर 1 कंपनी की बात करें तो दोस्तों उसका नाम है Balkrishna industries. Yes, BKT tyres आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, बालकृष्णा इंडस्ट्री यही वो कंपनी है दोस्तों जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे। इसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो वो है 46,000 करोड़ का। ये देखिए मार्केट कैप 46,000 करोड़ से भी ज़्यादा है, MRF 35,000 करोड़ के आसपास है। सो प्राइस के हिसाब से स्टॉक कभी भी नंबर 1 2 3 डिसाइड नहीं किया जा सकता, इसलिए Stock Market की नंबर 1 कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री है, क्योंकि उसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो नियर बाय 13 लाख से 14 लाख करोड़ के आसपास देखने को मिल जाता है। सो वो बहुत ही बड़ी कंपनी है, आप लोग अंदाज़ा वहाँ पे लगा सकते हो। मतलब 13 लाख करोड़ का मार्केट कैप, मतलब सोच सकते हो कि कितनी बड़ी कंपनी। सो MRF की बात करें तो ये 35,000 एंड आप देख सकते हो BKT Balkrishna industry 46,000 crore का मार्केट कैप। सो MRF से भी ये बहुत बड़ी कंपनी है। सो ये चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। सेम इंडस्ट्री में टायर की यहाँ पे बात हो रही है तो ये देखिए BKT बालकृष्णा इंडस्ट्री की बात यहाँ पे हो रही थी। बहुत ही कमाल का स्टॉक है, बहुत ही अच्छे Returns यहाँ पे देता रहता है। सो अगेन कहना चाहूँगा यहाँ पे ब्लाइंडली निवेश नहीं करना है, आप लोग चाहो तो ज़रूर इस कंपनी के बारे में डिटेलली स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। बट येस, टायर की अगर मैं बात करूँ तो BKT ये मतलब हम कह सकते हैं कि टायर इंडस्ट्री में one of the favourite stock है, ऐसा भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। सो आई आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।